इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Aspagol powder husk orange is a combination medicine used in the treatment of constipation. यह मल को नर्म करता है जिससे मल त्याग करना आसान हो जाता है। Aspagol powder husk orange should be taken as advised by your doctor. इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। आपको अपने डॉक्टर द्वारा दी गई खुराक ही लेनी चाहिए और अगर आपको पसंद हो तो आप इसे पानी या फल जूस के साथ मिला सकते हैं। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें और रोज एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। आपकी खुराक कैसे काम कर रही है, इसके आधार पर यह बढ़ या कम हो सकती है। निर्धारित मात्रा से अधिक न लें और अगर आप कोई खुराक लेने से चूक जाते हैं तो उसे पूरा करने के लिए अतिरिक्त खुराक न लें। Aspagol powder husk orange takes at least 48 hours to work. अगर आपको तीन दिनों के बाद भी कब्ज हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट मिचली और उल्टी हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों बाद चले जाते हैं। आप खुद को बीमार महसूस कर सकते हैं या हो सकते हैं। दवा को पर्याप्त तरल पदार्थ के साथ भोजन के बीच बीच में लेने से साइड इफ़ेक्ट कम हो सकते हैं। कभी कभी लोगों को गंभीर पेट दर्द, गंभीर डायरिया, मूड में बदलाव और दौरे सहित गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको इनमें से कुछ भी महसूस होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को बताएं। Before taking Aspagol powder husk orange, you should tell your doctor if you have diabetes or if you are unable to digest milk sugar, यानी कि लैक्टोस इंटॉलरेंट। अगर आप लंबे समय तक इस दवा का इस्तेमाल करते हैं तो आपके डॉक्टर मिनरल लेवल चेक करने के लिए समय समय पर ब्लड टेस्ट करा सकते हैं। पोटेशियम और सोडियम। यह दवा लेते समय अन्य लैक्सेटिव दवाओं का सेवन न करें और अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान कराती हैं तो अपने डॉक्टर से जांच कराएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।